हेलो दोस्तों मेरे चैनल काणपाल के चैनल लॉक्स में आप सभी का स्वागत है आप सभी को सब परवार देशहरे की उत्राखंड के लोगपार हरेले की हर दिक सुभ काम नाई कैसे ही आप लोग आज तो सभी के घर में कुछ ना कुछ पकवान बनते ही हैं हम भी मना रहे हैं उत्राखंड के कुछ प्री और शुब पकवाल यहां हमारे यहां बनते हैं आज पुए दही का भोग भगवान को चड़ता है वह साथ में बनते हैं यह उरत की डाल के छेद वाले बड़े और वी के चीज़ बन रही है दाल, चावल, पूड़ी, सबजी और हमारे यहां का पहड़ी राता है चलिए थोड़े बड़े मैंने बना लिए हैं थोड़े से और बनाते हैं आज जो हमाया उर्दु दाल के बड़े बनते हैं उसमें हम लोग नमक, तिसी मिर्चो या कट्यूई हरी मिर्च नमक, हरी मेच, लाल मेच, गर आप हींग खाते हैं तो हींग और साथ में थोड़ी सी हल्दी हम लोग शबुन की जोग डालते हैं हरी धनिया और अजरग भी डाल सकते हैं बिना हल्दी डाले हमारे उत्राखंग में बड़े नहीं मनाए जाते हैं शब कामो में हमारे हां इस तरह चेद वाले बड़े ही बनते हैं जो पकड़ी नमांस होता है वो हमारे हम दूसरे कामों में बना जाते है आप लोग क्या क्या बनता है जरूर बताईएगा ये सुझिगे पुए शिद वाले बड़े कुछ देखिए कढ़ाई में तयार हो रहे हैं कि दाल चड़ी हुई है कि प्यार हो गई है सीटिल बन कर दी है और यहां बनी है बढ़िया कद्दू की सब्जी यह देखिए कि बढ़िया कद्दू की सब्जी बनी है साथ में पहाड़ी रायता भी है यह पहाड़ी रायता बहुत ही खास होता है उत्राखंड का यह आपको शायद ही ऐसा स्वाध अन्नी कहीं राज्यों में मिले जो पहाड़ में मिलता है इसमें खीरा दही बनार सी राय को पानी साथ पीसके राय यह इसका पॉडर बनाक रख लेजे मिर्चा और साथ में देखिए यह श्रगुन की हल्दी जी हां राता भी हमारे यह बिना हल्दी का नहीं बनता है सभी शुब कामों में चाहिए बच्चे पैदा होने पर नाम कर रहो या फिर जन्म दिन हो शादी की सालगरा हो तीस तहवार दिवाली रक्षा बंदन भाई दूज सब में यह पुए और बड़े भगवान को जरूरू फोग लगाते हैं शुद्ध होते हैं अपने घर के बने होते हैं और यही हमारी यहां भोग की रसम हम देखती हुए चलना है हमें तक आपको यह वीडियो मेरे कसा लगा ज़रूर बताएं मेरे चैनल कांटपाल की चैनल व्लोक्स को सब्सक्राइब कर लाइक कमेंट और शेयर किता बिल्कुल जै माँ माँ दया मई दया करमा तेरी सदा जै जै कार हो जै माता महा काली की जै हो जै हो माता महा काली की जै हो जै हो माता महा काली की जै